आपका मोमेंटम, आपका कॉन्फिडेंस, आपकी एनर्जी काफी ज्यादा हाई हो जाएगी। इस कोर्स में आप एनरोल करो, फर्स्ट अटेम्प्ट के पहले एनरोल करो, डरो मत। एक दो दिन के अंदर में बच्चों ने नंबर अपने इंप्रूव किया, आप देख सकते हो फीडबैक, कितने सारे बच्चों ने अपने अपने मार्क्स इंप्रूव किए हैं। आप भी कर सकते हो। अगर आप एवरेज स्टूडेंट हो, बिलो एवरेज स्टूडेंट हो, आपको अपने सिचुएशन से नंबर बढ़ाने हैं, आपको होप नहीं खोना है, कम टाइम में जितने ज्यादा नंबर बढ़ सके वो अपने लोग बढ़ाएंगे, ठीक है। तो देखो यार, एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए एक और कमाल शानदार एपिसोड लेकर के आ गया हूँ tricks and cheat codes का। ये हमारा एपिसोड नंबर 857 है, ठीक है। एपिसोड नंबर 855 और 856 में मैंने आपके सामने 10 अप्रैल के शिफ्ट 1 के क्वेश्चंस लिए थे। 9 क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के लिए लिए थे फिजिक्स के, ठीक है। सेम पेपर, सेम पेपर के मैं अभी केमिस्ट्री के क्वेश्चंस यहाँ पर ले रहा हूँ, ठीक है। तो जो बच्चे बोलते हैं ना कि यार तुक्का नहीं लगता, एक दो क्वेश्चन में ही लगता है, उन सबके मुंह पे चाटा है। इतने सारे क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ तुक्का ट्रिक्स, ठीक है। अभी इसके पहले आपको मैंने जनवरी के अटेम्प्ट के भी एक पेपर में दिखाया था इतने सारे क्वेश्चंस में, यहाँ अभी अप्रैल के अटेम्प्ट के एक पेपर में आपको दिखा रहा हूँ 2023 के, इतने सारे क्वेश्चंस में जो है तुक्का ट्रिक्स लगता है एक पेपर में, राइट। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले यार फटाफट से मैं आप लोगों को बता दूं, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, हमारा ये जो तुक्का ट्रिक्स का सीरीज है, इसके साथ हमारा एक एक्सक्लूसिव पेड कोर्स चलता है। आप सबको रिकमेंड करूंगा कि आप पेड कोर्स में एनरोल करो। ये कोर्स आप एक दो दिन में कंप्लीट कर सकते हो। तो अगर आप टेंस्ड हो ना कि फर्स्ट अटेम्प्ट के पहले कैसे होगा, आप इस कोर्स में एनरोल करो। अगर आप एब्सोल्यूट जीरो पे हो तो वहां से भी आप 80-100 नंबर ला सकते हो, सिर्फ प्योरली बेस्ड ऑन तुक्का 80 नंबर पॉसिबल है। मैंने कोर्स के अंदर में दिखाया है कैसे, डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखाया है, ठीक है। अगर आप थोड़ा बहुत भी करना जानते हो, आराम से 110 120 तक आप जा सकते हो। अगर आप S C S T category के हो, कोर्स बहुत हेल्पफुल है क्योंकि आपका उतने में ही आपका जो सिलेक्शन हो जाता है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो उस केस में आप अगर 60 70 80 90 100 उस रेंज में अटके हो, इस रेंज में यहाँ से आपको 170 180 जाना है, 98 99 परसेंटाइल सिक्योर करना है, तो ये कोर्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। मान लो आप 150 नंबर पे हो तो वहाँ से आप 190 200 जाना चाहो, आपको हेल्प करेगा। मान लो आप 200 पे हो, 220 तक जाना चाहो, आपको हेल्प करेगा। उस रेशियो में एक बात की बात मैं आपको बता रहा हूँ समझाने के लिए। तो जो भी आप स्कोर कर रहे हो वहां से अगर आपको नंबर बूस्ट करना है तो इस कोर्स में आप आज ही एनरोल करो, अभी एनरोल करो। ये WhatsApp नंबर जो हमारे पास में है, ठीक है, एक WhatsApp लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप हमारी टीम को डायरेक्टली रीच आउट कर सकते हो, या फिर नंबर से आप हमारी टीम को WhatsApp पर रीच आउट करो, कोर्स में एनरोल करो। डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप डायरेक्टली पेमेंट करके भी एनरोल कर सकते हो। वापस से बताता हूँ, लॉजिकल एंड साइंटिफिक ट्रिक्स आप सीखोगे सारे के सारे स्ट्रक्चर्ड वे में, ऑर्गेनाइज्ड वे में। यूट्यूब में क्या होता है, रैंडमली होता है, कुछ दो चार क्वेश्चंस लिए जाते हैं हर एपिसोड में। कोर्स में आपका पूरा स्ट्रक्चर्ड वे में, ऑर्गेनाइज्ड वे में होता है, तो आपको क्या और कहीं जाने की फिर जरूरत नहीं है। पूरा सीरीज आप कोर्स में आराम से सीख सकते हो एक ही बार में। टाइम सेव होता है आपका काफी। 60 से 80 नंबर आप बूस्ट करोगे, एक्सक्लूसिव वीडियोस होंगे, एक दिन में आप कोर्स कंप्लीट कर लोगे, 10 घंटे का कोर्स होता है, फ्री मॉक टेस्ट हम लोग दे रहे हैं और सेकंड अटेम्प्ट तक कोर्स वैलिड है। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में भी आपको बेनिफिट होगा, सेकंड में भी आपको अप्रैल अटेम्प्ट में भी बेनिफिट होगा, इसलिए अभी एनरोल कर लो। डिफरेंशिएटर क्या है भाई कोर्स में और यूट्यूब वीडियोस में डिफरेंस क्या है कि भाई पहले तो आपका कोर्स में क्या होता है ना, फुल पेपर tukka tricks भी दिखाया जाता है, ऑन स्पॉट डेमोन्स्ट्रेशन आपको दिखाया जाता है, यहाँ पे प्री सिलेक्टेड क्वेश्चंस होते हैं, एग्जाम सिनेरियो के हिसाब से कोर्स में आपके जो है एपिसोड्स होते हैं, आपका माइंडसेट डेवलपमेंट होता है, रिस्क कैसे मैनेज करना है, आपको डर रहता है कि नेगेटिव हो जाएगा, रिस्क कैसे मैनेज करना है, सारे सीक्रेट टेक्निक, स्ट्रैटेजीज, डेमोन्स्ट्रेशन, पूरा माइंडसेट डेवलपमेंट आपका जो है कोर्स से होता है और आपका काफी टाइम से होता है। तो एक स्ट्रक्चर्ड वे में, ऑर्गेनाइज्ड वे में पूरा का पूरा कोर्स आप पूरा का पूरा मेरा दिमाग जो है एक तरीके से ले सकते हो कोर्स के थ्रू। ये हमारे बाकी एग्जाम्स के कोर्सेज है, WBJEE, MHT, CT, NEET, COMEDK के, सब में भी आप एनरोल कर सकते हो। अगर आप Mega Combo में एनरोल करना चाहो तो हमारे टीम को WhatsApp करो, काफी अफोर्डेबल प्राइस में आपको ये Mega Combo अभी मिल रहा है। आपको सारे के सारे कोर्सेज AR SQUAD के काफी सस्ते में आपको मिल जाएंगे। आप हमारे टीम को WhatsApp करो और आप इसमें भी एनरोल कर सकते हो, उनसे पूछ के कि भाई Mega Combo ऑफर क्या, उनको बोलो, वो बताएंगे, उसमें आप एनरोल कर सकते हो, ठीक है। अदरवाइज JEE Main में तो जरूर से एनरोल कर लो, लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब आ जाओ यार यहाँ पे देखो, इस क्वेश्चन को देखो, फर्स्ट क्वेश्चन को आप देखो। <coughs> A molecule undergoes two independent first order reactions whose respective half lives are 12 minute and 3 minute. If both the reactions are occurring, then the time taken for the 50% completion consumption of the reactant is, ठीक है, तो सिंपल सी बात है यार, दोनों रिएक्शन साथ में हो रहे हैं, ठीक है, एक को लग रहा है 12 मिनट, एक को लग रहा है 3 मिनट। जब दोनों रिएक्शन साथ में होने लगेंगे तो जो रिएक्टेंट है वो और ज्यादा फास्ट कंज्यूम होगा। क्या आपको बात समझ में आ रहा है? तो टाइम और ज्यादा कम हो जाएगा, दोनों अब साथ में काम कर रहे हैं तो आंसर 3 से भी छोटा हो जाएगा। और आपको नियरेस्ट इंटीजर में यहाँ पे मार्क करने के लिए बोला है, तो ऑब्वियस सी बात है या तो आंसर 1 होगा या तो आंसर 2 होगा। इन दो में ही तो आपको तुक्का लगाना है, इन दो में ही तो आपको तुक्का लगाना है, कॉमन सेंस वाली बात है, ठीक है। दोनों रिएक्शन साथ में चल रहा है, रिएक्टेंट जो है वो और फास्ट कंज्यूम होगा, टाइम हमारा 3 से भी कम हो जाएगा। अब 1 या फिर 2, क्योंकि नियरेस्ट इंटीजर पूछा है, तो आप तुक्का लगाओ ना, 50-50 चांस है आपका सही होने का। समझ रहे हो आप बात को? तो इस तरीके से आपका जो है तुक्का हेल्प करता है। इसका जो करेक्ट आंसर दिया हुआ है ना, वो हमको दिया हुआ है 2। जो करेक्ट आंसर दिया हुआ है वो दिया हुआ है 2, ठीक है। फॉर्मूला के अकॉर्डिंग 1/12 प्लस 1/3 किया इज 1/t। तो यहां से आप देखोगे तो आपका आएगा 12 1 प्लस 4 1/t। तो आपका यहां से टी आ जाएगा कितना, 12/5 विच इज 2.4। राउंड ऑफ किया हमने तो आंसर आया 2। क्या आपको बात समझ में आ रही है, यस और नो? तो तुक्का लगाने के लिए कितना बेस्ट ऑप्शन था, 1 या फिर 2, है ना। इसी को कहते हैं हमारा इंटेलिजेंट गेसिंग, इसी को कहते हैं इंटेलिजेंट तुक्का, इसी को कहते हैं जुगाड़, ठीक है। ऐसे आप नंबर को जो है बूस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, यहाँ पे क्या दो इक्वेशन दिया हुआ है। मान लो आप इसको सॉल्व करना नहीं जानते हो, कोई बात नहीं, आप ऑप्शंस को एलिमिनेट कर लो। आप ऑप्शन को देखो, ध्यान से देखो, पहले तो आप एक्स और वाई निकाल लो, ठीक है। आप ध्यान से क्या करो, पहले तो आप एक्स देख लो क्या है, एक्स क्या है, ये माइनस एक्स है ना, तो एक्स क्या हो जाएगा, एक्स आपका हो जाएगा टू सी ओ टू, उल्टा कर लो, two C O two gives two C O plus O two, ये आपका एक्स हो जाएगा क्योंकि ये माइनस एक्स था। फिर आपका वाई क्या हो जाएगा, वाई के लिए भी उल्टा कर लो, तो ये आपका हो जाएगा C O two gives C plus O two, ठीक है। ये आपका एक्स और वाई हो गया, मैंने इसको उल्टा कर दिया, माइनस एक्स माइनस वाई दिया हुआ था। अब सिंपल है, आप ऑप्शंस को देख लो, एक एक ऑप्शन चेक कर लो। तो अगर मैं पहला ऑप्शन चेक करने जाऊं, <clears throat> if I check the first option, उस केस में क्या होगा, x minus two y by two, x minus two y by two, तो x क्या है, अब x क्या है, two C O two gives two C O plus O two. Two Y क्या है, इसको डबल कर लो, two C O two gives two C plus two O two. अब मैं दोनों को माइनस करूंगा और बाई टू करूंगा, तो जब मैं माइनस करूंगा तो क्या आएगा, जीरो गिव्स टू सी ओ, समझ रहे हो ना, माइनस टू सी और O two minus two O two minus O two, ये आएगा। और अब मैं बाई टू भी करूंगा, <clears throat> समझ रहे हो आप बात को, तो जब मैं बाई टू करूंगा तो मेरे को अब क्या मिल जाएगा, अब मेरे को मिलेगा जीरो बाई टू, ठीक है, C O C O two by two, तो जीरो बाई टू तो जीरो ही हो जाएगा, है ना। <clears throat> तो ये अब आपका क्या हो गया, ये अब आपका हो गया, आप ध्यान से देखो, इन दोनों को मैं इस साइड ले जाता हूं तो मेरे को मिल जाएगा C plus O two by two gives C O. अब आप देखो आपको ऑप्शन के साथ मैच हो गया ना, इसका मतलब ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखो ध्यान से, C plus O two by two gives C O, तो आपका option A is the correct answer. अगर ए में नहीं आता तो हम बी में देखते हैं, बी में नहीं आता सी में देखते हैं। आप चेक करके देख सकते हो। आप देखो ध्यान से, अगर मैं ऑप्शन बी को चेक करूं तो ऑप्शन बी में क्या है, x plus two Y by two, मतलब इन दोनों को ऐड करना है मेरे को। जब मैं ऐड करूंगा तो four C O two gives two C O plus two C plus three O two आ जाएगा। अब मैं बाई टू करूंगा तो क्या मेरे को ये दिख रहा है, ये, ये इक्वेशन दिख रहा है, नहीं दिख रहा ना, तो ये हमारा नहीं होगा, समझ रहे हो। फिर two x minus Y by two करना है तो टू एक्स माइनस वाई करोगे तो टू एक्स हो जाएगा फोर फोर टू और वाई में ये फिर टू नहीं आएगा। अब आप इसको माइनस करोगे तो three C O two something something आएगा। अब आप बाई टू करोगे नहीं आएगा, ये भी नहीं होगा। टू वाई माइनस एक्स करना है तो टू वाई कर लो, माइनस एक्स करो तो ये आपका जीरो आएगा, ये आएगा आपका two C minus two C O plus O two, ये आएगा। अब बाई टू अगर आप करोगे तो आपका आएगा क्या, अच्छा बाई टू तो इसमें है ही नहीं, बाई टू तो इसमें है ही नहीं, तो नहीं होगा पॉसिबल, ठीक है, बाई टू तो है ही नहीं, तो ये आपका आ जाएगा two C O gives two C plus O two, ये आपका ऐसा आ रहा है। बाई टू कर भी लोगे तो भी कुछ नहीं होगा, ठीक है, ये आपका नहीं आ रहा। क्या आपको बात समझ में आ रही है, यस और नो, यस और नो बोलो, यस और नो, क्या आपको बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से, क्योंकि ये उल्टा है, बाई टू भी करोगे तो सी ओ एल एच एस में आ गया लेफ्ट हैंड साइड में, लेकिन यहाँ पे सी ओ आर एच एस में चाहिए, तो एक ही आंसर सही हुआ ऑप्शन है। तो अगर आपको सॉल्व करना नहीं भी आता है तो भी using the options you can eliminate all the options and get the correct answer. ये भी हमारा एक जुगाड़ हो गया। बहुत सारे बच्चे केमिस्ट्री में कमजोर होते हैं यार, मैं भी कमजोर हुआ करता था, अभी भी कमजोर हूँ, तो मैं ऐसे जुगाड़ लगा के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करूंगा, है ना। तो ये हमारा आया टू, ये हमारा आया ए। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि न्यूमेरिकल टाइप के अंदर में किस तरीके से आप तुक्का लगा सकते हो। इसको आप देखना, नंबर ऑफ करेक्ट स्टेटमेंट्स आपसे पूछे हैं, चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं, तो कितने स्टेटमेंट्स हो सकते हैं, जीरो वन टू थ्री फोर, ये चार पांच पॉसिबल आंसर्स हैं, है ना। ऐसे टाइप के क्वेश्चन में देखो सारे गलत हो इसके चांसेस कम हैं, सिर्फ सॉरी सारे, हाँ सारे गलत हो इसके चांसेस कम है, सिर्फ एक सही हो इसके चांसेस कम है, दो सही हो इसके चांसेस ज़्यादा है, तीन सही हो इसके चांसेस भी है, चार के चारों सही हो इसके चांसेस भी कम है। तो मोस्टली इस टाइप के क्वेश्चंस का जो आंसर होता है ना वो बीच में कहीं होता है, 50, 55, 60% के बीच में। ये मैं आपको पक्की बात बता रहा हूँ, आप जितने क्वेश्चंस कर लो 50 से 60% के बीच में ऐसे टाइप के क्वेश्चंस का आंसर निकलता है। ठीक है, चार स्टेटमेंट है, चारों ही गलत हो पॉसिबल कम है, एक ही मतलब एक ही हमारे पास में क्या हो <clears throat> मतलब वो हो सही हो, इसके भी पॉसिबिलिटी कम है। 50% दो पॉसिबिलिटी है, थोड़ा सा ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। ठीक है, सारे सही हो इसकी भी पॉसिबिलिटी कम है, क्योंकि जब चेक करने बोला है करेक्ट स्टेटमेंट्स तो एक आध तो गलत निकलेगा ना, समझ रहे हो बात को, इसीलिए तो ऐसे क्वेश्चंस में आप कैसे गेस कर सकते हो, आपके पास चार स्टेटमेंट है, आप देखो आपको कितने पता है, चेक करो, हो सकता है एक दो आपको पता हो, हो सकता है चार में से एक आप दो निकाल लो, एक दो ठो, और एक दो ठो के बारे में आपको पता ना लगे तो वहां आप एक अच्छा गेस मार सकते हो टू या थ्री के बीच में। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर दिया हुआ है ना वो हमारे को दिया हुआ है थ्री, थ्री दिया हुआ है इसका करेक्ट आंसर, राइट। अच्छा लास्ट क्वेश्चन देखो, सिमिलर कंसेप्ट पे बेस्ड है, क्या दिया हुआ है, एक दो तीन चार पांच, पांच दिए हुए हैं, इसमें से नंबर ऑफ बेंट शेप्ड आपको बताने हैं। तो इसके पॉसिबल आंसर्स क्या हैं, जीरो वन टू थ्री फोर फाइव, मतलब कि जीरो होने के चांसेस कम है। जीरो कब होगा, जब पांच के पांचों ही बेंट ना हो, तो इसके चांसेस बहुत कम है। सिर्फ वन चांसेस बहुत कम है, सिर्फ टू चांसेस है, सिर्फ थ्री चांसेस बहुत ज्यादा है, चार चांसेस है लेकिन थोड़ा सा कम है, पांच चांसेस बहुत कम है। समझ रहे हो, कोई एक चीज आपको दिया हुआ है, पांच चीजें दी हुई, आपको बोला पांच में आप चेक करो कौन कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हैं, पांच के पांचों सेटिस्फाई करे चांसेस कम है, पांच में से कोई ना करे चांसेस कम है, पांच में से सिर्फ एक करे चांसेस कम है, दो करे चांसेस है, तीन करे चांसेस बहुत ज्यादा है, चार करे चांसेस है बट थोड़ा सा कम है। बट गेस लगाने के लिए टू थ्री फोर के अंदर आंसर होने की ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 99% प्रोबेबिलिटी है, इवन मोर देन दैट 99.5% प्रोबेबिलिटी है कि आंसर इन तीन के अंदर में होगा। ऐसे केसेस में आपको तुक्का लगा लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये दिखने में एक न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन दिख रहा है बट है ये सिंगल करेक्ट के जैसा ही। क्या आपको बात समझ में आ रही है? इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है थ्री, ठीक है, तो इसका भी थ्री हमारे पास में दिया था, इसका भी थ्री दिया था, दोनों न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन के आंसर हमारे पास में थ्री है। और हमारे पास में ये भी न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन था, सेम पेपर का ही आप देख लो, इसका भी हमने तुक्का लगाया, आंसर टू था, और इसका तो हमने ऑप्शन एलिमिनेट करके आंसर ए निकाल लिया। इस तरीके से अगर आप जुगाड़ लगाओ ना यार, आप सोच भी नहीं सकते कितने ज़्यादा आपके नंबर बढ़ते हैं। मैं अगर आपको अपनी कहानी बताऊं शॉर्ट में, तो मेरा स्कोर वन थर्टीज़ के रेंज में आता। मैंने अपनी ज़िंदगी बदली, मैं अपना फाइनल टोटल 175 तक लेके गया, और इस चीज़ की मैं प्रैक्टिस पहले से करके गया था। ये नहीं कि एग्जाम डे पे मैंने किया, मुझे पता था कि मैं इतना ही कर सकता हूँ। मेरी एबिलिटी, मैंने back to back mock test में मैं इतना ही मैक्सिमम ला पाता था, 100, 110, 120, 130, है ना। तो मेरे को पता था मेरे को क्वेश्चंस में तुक्के मारना है, क्योंकि मेरे को पता है कि मेरी रैंक 20,000 के अंदर तभी आएगी जब मैं 170, 180 तक जाऊंगा। 2017 में मैंने एग्जाम दिया था, ए आई आर 15,207 मेरी आई थी, 98.7 परसेंटाइल के आसपास बनता है।
और उस टाइम पे एक ही पेपर होता था, दो अटेम्प्ट नहीं होते थे, एक दिन डू और डाई, वो सिचुएशन, उस प्रेशर में इतने सारे बच्चे, 12-13 लाख बच्चे एक साथ, वहां पे मैंने नंबर बढ़ाए थे बचे हुए क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके। ये सिंपल मैथ है, अगर आप 30 क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो, उसमें से 15 सही निकालते हो, 15 गलत निकालते हो, 15 सही होने के आपके 60 नंबर, 15 गलत होने के आपके माइनस पंद्रह, तो नेट आपका 45 नंबर यहाँ से इंक्रीमेंट हो गया। सिंपल मैथ है ये आपका, ठीक है। बट ये करना आपको आना चाहिए, कैसे करना है, क्या करना है, डर जो आपका लगा रहता है वो सारी चीजें आपकी भग जाएगी, आपका मोमेंटम, आपका कॉन्फिडेंस, आपकी एनर्जी काफी ज्यादा हाई हो जाएगी। इस कोर्स में आप एनरोल करो, फर्स्ट अटेम्प्ट के पहले एनरोल करो, डरो मत। एक दो दिन के अंदर में बच्चों ने नंबर अपने इंप्रूव किया, आप देख सकते हो फीडबैक, कितने सारे बच्चों ने अपने अपने मार्क्स इंप्रूव किए हैं। आप भी कर सकते हो। अगर आप एवरेज स्टूडेंट हो, बिलो एवरेज स्टूडेंट हो, आपको अपने सिचुएशन से नंबर बढ़ाने हैं, आपको होप नहीं खोना है, कम टाइम में जितने ज्यादा नंबर बढ़ सके वो अपने लोग बढ़ाएंगे, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके आप लोग एनरोल करो, या फिर आप हमारे टीम को WhatsApp करो, वो आपको गाइड कर देंगे। ये सारे डिटेल्स है, स्ट्रक्चर्ड ट्रिक्स कोर्स है, tukka tricks आपको फुल पेपर में देखने को मिलता है, और भी बहुत सारे फैसिलिटीज है, फ्री मॉक टेस्ट आपको मिल रहा है, तो काफी ज्यादा बेनिफिशियल कोर्स आपके लिए होने वाला है। इस कोर्स के बेनिफिट्स आपको उठाने हैं तो इसके अंदर मैं जल्दी एनरोल करो और जल्दी से सारे एपिसोड्स को देख करके मॉक टेस्ट में अप्लाई करना स्टार्ट करो। चलो बाकी तो बस यही बात है।